इस वक्त मैं इलाका त्रोन में हूँ, डोडा वेस्ट 53 में आता है और हमारे साथ बीजेपी के कॉन्टेस्टिंग कैंडिडेट Shakti Raj Parihar जी इस वक्त हैं। इनसे साफ साफ जो है जानने की कोशिश करेंगे जिस तरह से अलायंस कैंडिडेट के कुछ workers उनके साथ रह कर के मुख्तलिफ तरीके की स्पीचेस देते हैं और इनके खिलाफ बोलते हैं और ठेकेदार ठेकेदार करके पुकारते हैं, लेकिन दूसरी तरफ से आज Shakti Raj Parihar साहब ने एक बहुत बड़ा खुलासा किया है हमारे साथ, क्योंकि उन्होंने कहा है कि वही लोग जो है शाम को setting करने इनके घर आते हैं। तो परिहार साहब, क्या कुछ setting करते हैं आपके उनके साथ?
देखिए, मैंने कहा कि जिस जिस कंटेस्ट में इस बात को कहा गया, जिस जगह पे हम वहाँ थे, वहाँ के एक वर्कर बोले या लीडर बोले, वहाँ जो Congress की कंपेन आज करते हैं, जो बड़ी अलग अलग शक्ति परिहार को टारगेट करते हैं या एलिगेशन लगाते हैं, मैंने उस कंटेस्ट में कहा कि ये दिन को भाषण वहाँ करते हैं और 11 बजे के बाद मेरे पास घर पे होते हैं। मैं वो वही बात कही थी, इसके अलावा कोई बात नहीं थी। तो ये हकीकत है, ये मैं फिर रिपीट करूँगा कि दिन को भाषण करने वहाँ पे और रात को setting कहीं और करनी।
यानी शाम के setting और ज्वाइनिंग करने आते हैं अंधेरे में, और भी कई जगहों पे।
ज्वाइनिंग नहीं, वो ज्वाइन उनको ज्वाइन नहीं करवाते, उनको ज्वाइन नहीं करवाते हैं। वो कहते हैं हमको एक्सपोज नहीं करो, हमको रहने दो, हम जहाँ पे हैं, लेकिन वोट हम आपको ही करवाएँगे।
देखिए जी, अब ये भी जो है सियासत में चल रहा है। एक और सवाल आपसे पूछने की कोशिश करेंगे। मैं सुबह बीजेपी कार्यालय में गया था, वहां पे एक मैनिफेस्टो आया, अ, मोदी जी की रैली जो है डोडा में आ रही है, उससे पहले जो लोगों के सामने कुछ मैनिफेस्टो जम्मू कश्मीर के हवाले से आ रहा है, उसमें अ, जम्मू कश्मीर के अंदर, कश्मीर के अंदर भी और जम्मू के अंदर भी मेट्रो चलाए जाने के हवाले से लिखा है। यहाँ पे बच्चों को लैपटॉप देने की बात चल रही है और सड़कों के हवाले से भी जो नया जाल बिछाने का है। लेकिन इन सभी चीज़ों में जो है अ, एक सवाल ये भी है, अगर हम सड़कों की बात करें, सड़कों की खस्ता हालत है, तो नई सड़कें बनाने से क्या होगा? दूसरी बात यह है कि अ, जो मेट्रो वगैरह की बात हो रही है, तो कहीं ये बुलेट ट्रेन वाला जुमला तो नहीं होगा?
मेट्रो की बात है जम्मू कश्मीर के लिए, जम्मू में हो कश्मीर में हो, यहाँ रोड कनेक्टिविटी की ज़रूरत है। और उसमें कहा गया है कि दस हज़ार किलोमीटर रोड कनेक्टिविटी जो खासकर रूरल एरियाज़ में, और उसमें P M G S Y fourth phase उसको इस बजट में लॉन्च किया गया है। ये जितने भी पेंडिंग जो गांव बचे हैं, मोड़ा बचे हैं, ढाई सौ की पॉपुलेशन जिस भी गांव में है उसको P M G S Y सड़क से जोड़ा जाएगा। उस सड़कों की बात हमें इस वक्त ट्रेन की ज़रूरत नहीं, हमें सड़क की इस वक्त ज़रूरत है कि हम गांव-गांव तक सड़क को पहुंचाएं। और मैनिफेस्टो में ये भी कहा कि जो पेंशन जो Congress एनसी के टाइम पे दो सौ रुपया थी, हम लोगों ने उसको हज़ार कर दिया और अपने मैनिफेस्टो में कहा है कि उसको अब तीन हज़ार करने वाले हैं। जो महिलाओं को अठारह हज़ार पर ईयर के हिसाब से मैनिफेस्टो में बात कही है, लैपटॉप की बात उसमें कही है, अनेकों ऐसे बाकी रोज़गार की बात उसमें कही गई है कि पाँच लाख रोज़गार दिया जाएगा। और ख़ासकर जो यहाँ पे जो डेवलपमेंट के काम होंगे उसमें पूरा सहयोग जो है वो केंद्र सरकार करेगी।
चलिए, एक आखिरी और तीसरा सवाल आपसे पूछने की कोशिश करूंगा, जो कि हम पत्रकार साथी आपस में बात कर रहे थे कि अपोजिशन आपको निशाना बना रही है कि आपका एड्रेस ही यहाँ का नहीं है, लेकिन नेता यहाँ पे बन रहे हैं। क्या सच्चाई है, कहाँ का आपका एड्रेस है?
नहीं, अगर अगर आप तो मेरे घर पे आए हैं तो जो लोग ये बता रहे हैं या जो कैंडिडेट आज की डेट में है, इनका अपनी पंचायत में पता नहीं किसी को। ये एरिया उन्हीं लोगों का है। ये जो ये जो एरिया है ना, ये मानते हैं कि हमारा बड़ा स्ट्रांग बेल्ट है जी, तराउन हो, रिवाड़ा हो और प्रानू हो। तीन पंचायतों को क्या आपने तो देख लिया, ये एक पंचायत की मीटिंग थी और कितने लोग थे। मेरा एड्रेस यहाँ बच्चे बच्चे को पता है, शक्ति परिहार को डोडा का बच्चा बच्चा जानता है। अगर आप दो साल के बच्चे को तीन साल के परसों में एक कार्यक्रम से आ रहा था तो एक जगह वहाँ रुके वहाँ पे तो वो छोटे छोटे बच्चे थे, वो आवाज़ें मार रहे थे शक्ति परिहार शक्ति परिहार। तो जिनका आता पता ही नहीं, कोई एड्रेस ही नहीं। मेरा पता है खलेनी के पास में जंगलवाड़ गाँव है, जिनको अगर जानकारी नहीं है, हाईवे के साथ में वहाँ मकान है और चौदह में यहाँ पे एमएलए रहा हूँ और इस बार जो भारतीय जनता पार्टी ने मुझे उतारा है, मुझे पूरा विश्वास है, जो लोगों में मैं करंट देख रहा हूँ कि लोग ये चाहते हैं कि यहाँ से भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट जीते और जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने, ताकि यहाँ की विकास डेवलपमेंट की हम बात करें।
कर्म भूमि और जन्म भूमि आप बताइए।
मैंने अक्सर इस बात को कहा है, कुछ लोग ये कह रहे थे कि शायद जी ये उधर चला जाएगा, ये होगा। 2012 में मैं डोडा में यहाँ पे मुझे पार्टी ने जिम्मेवारी दी है और एक वक्त ऐसा था भारतीय जनता पार्टी 2800 वोट पे सिमट गई थी 2008 का जब चुनाव हुआ। 12 में जब मुझे भेजा, ढाई साल हम लोगों ने यहाँ मेहनत की, लोगों तक पहुँचे और 14 में जो रिजल्ट आया, बड़े बड़े दिग्गज उस वक्त यहाँ चुनाव लड़ रहे थे, कैबिनेट मिनिस्टर, कोई एक्स होम मिनिस्टर, उस वक्त हमने साढ़े चौबीस हज़ार वोट लिया। इस बार इस कॉन्स्टिट्यूंसी में हमने बीजेपी वर्सेस ऑल लड़ने के बाद भी हमने तीस हज़ार यहाँ वोट लिया और लीड भारतीय जनता पार्टी ने की। जब दोनों कॉन्स्टिट्यूंसीज को हम जोड़े डोडा की, भारतीय जनता पार्टी ने अड़तालीस हजार वोट लिया और इस बार एक इतिहास बनेगा डोडा में कि डोडा डिस्ट्रिक्ट की तीनों सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। ये प्री पोल अलायंस हो या फ्रेंडली कंटेस्ट हो, जो भी कंटेस्ट होगा भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
चलिए बहुत शुक्रिया। तो आपका नाज़रीन आपको बताने की कोशिश करेंगे, Shakti Raj Parihar जी के साथ बातचीत कर रहे थे। अ, वक्त उतना नहीं था इनके पास, जिसकी वजह से हमने दो तीन सवाल इनसे पूछे। आप तक जानकारी पहुंचा रहे हैं, आप भी तबसरे में कुछ बता सकते हैं।